नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन के अंदर आए नए अपडेट स्टेप कोप के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पर काफी सारे ऐसे रिटेलर भाई होंगे जिनको ये ऑप्शन स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन में मिल चुका होगा। अब यहाँ पर काफी सारे रिटेलर भाइयों का सवाल है कि भाई हमारे स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन के अंदर ये ऑप्शन वर्क नहीं कर रहा है और काफी सारे रिटेलर भाई ये कह रहे हैं कि ये ऑप्शन कब तक काम करेगा और काफी सारे रिटेलर भाई ये सोच रहे होंगे कि इस ऑप्शन का रिटेलर भाइयों को क्या बेनिफिट है। तो आज को हम चर्चा करेंगे इन सभी विषयों के ऊपर। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको पसंद आए तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएगा। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी दो तीन दिन पहले जो है ये ऑप्शन स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन में जोड़ा गया है वीआई कंपनी की तरफ से। अब दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे रिटेलर भाई जो ये कह रहे हैं कि ये वर्क नहीं कर रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप यदि आप एयरटेल के रिटेलर हैं, यदि आप एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन यूज करते हैं तो एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन में भी आपको कस्टमर रीवेरिफिकेशन का ऑप्शन दिया गया है। लेकिन दोस्तों वो अभी जो है फिलहाल में वर्क नहीं कर रहा, क्योंकि दोस्तों अभी जो है कंपनी की तरफ से ये ग्राहक, जैसे काफ़ी सारे ऐसे ग्राहक होते हैं, मान लीजिए उनके पास छः साल पुरानी सिम है या आठ साल पुरानी सिम है या दस साल पुरानी सिम है एयरटेल की, तो वो सिम जो है अब कंपनी देख लेती है भाई ये काफ़ी पुरानी सिम है तो इसका रीवेरिफिकेशन होना अनिवार्य है। तो कस्टमर के पास एक एसएमएस भेजा जाता है कि आप अपने नज़दीकी रिटेलर के पास जाइए और अपनी सिम के जो है रीवेरिफिकेशन करा लीजिए। तो दोस्तों ये प्रोसेस जो है अभी स्टार्ट नहीं किया गया है, ना ही एयरटेल की तरफ से किया गया है, ना ही ये वीआई कंपनी की तरफ से किया गया है। तो दोस्तों आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर अंदर आप जो है इस ऑप्शन को एयरटेल में भी यूज करेंगे और स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन में भी यूज करेंगे। अब बात करते हैं कि भाई इस जब ये ऑप्शन चालू हो जाएगा तो रिटेलर भाई को इसका क्या बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों आप अपने हिसाब से, अपने सर्कल के हिसाब से जो है जितना आप मान लीजिए आपके जब ये ऑप्शन चालू हो जाएगा आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर अंदर एयरटेल के अंदर और स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन के अंदर, यदि आपकी शॉप पर कोई ग्राहक अपनी सिम कार्ड का रिवेरिफिकेशन कराने के लिए आता है तो यहाँ पर दोस्तों आप उनसे कुछ चार्ज कर सकते हो। मान लीजिए सपोज कीजिए बीस रुपये चार्ज कर सकते हो, चालीस रुपये या पचास रुपये, जो जैसे भी आपकी इच्छा होती है आप उस हिसाब से कस्टमर से पैसे ले सकते हैं रीवेरिफिकेशन करने के। अब दोस्तों यहाँ पर कस्टमर को रीवेरिफिकेशन कराना ही पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों यदि ग्राहक अपनी सिम कार्ड का रीवेरिफिकेशन नहीं कराएगा तो उनकी सिम कार्ड को कंपनी द्वारा बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो मैं आशा करता हूं आपको पसंद आया होगा और आप समझ गए होंगे कि रीवेरिफिकेशन का जो ऑप्शन है वो वर्क क्यों नहीं कर रहा है और वो कितने दिनों बाद जो है आपका वर्क करने लगेगा और इस ऑप्शन से रिटेलर भाई को क्या बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों मैं लेता हूं इजाजत, मिलेंगे आपसे फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।